नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। किसान आंदोलन की आड़ में खालिस्तान मूवमेंट चल रहा है। ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि लगातार ऐसी तस्वीरें, ऐसे वीडियो सामने आ रहे हैं जो इस बात को साबित कर रहे हैं कि किस तरीके से किसानों का चोला पहनकर khalistani समर्थक जो हैं वो अपना एजेंडा आगे बढ़ा रहे हैं। अब एक और वीडियो सामने आया है जिसमें खालिस्तान जिंदाबाद के नारे के साथ एक गुब्बारा उड़ाया गया है और सवाल उठ रहे हैं कि ये भारतीय किसान आखिर कैसे हो सकते हैं जो खुलेआम इस तरीके से खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, जो इसी आंदोलन में इस तरीके से गुब्बारे खालिस्तान के नाम पर उड़ा रहे हैं, जो खुलेआम जनरल सिंह भिंडरावाला की तस्वीरें जो हैं वो इस आंदोलन में लगा रहे हैं। आखिर ये किसान कैसे हो सकते हैं जो देश को बांटने की कोशिश कर रहे हैं, जो देश को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, जो पंजाब को खालिस्तान बनाना चाहते हैं। ये तस्वीरें जाहिर तौर पर इस आंदोलन पर सवाल खड़ा कर रही हैं। इससे पहले भी जब आंदोलन हुआ था तो हमने ऐसी ही तस्वीरें देखी थी और सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि ये तमाम लोग पंजाब से एक्टिव हो रहे हैं। पंजाब जहां पर आम आदमी पार्टी सत्ता में है, जहां पर भगवंत मान का पूरा समर्थन इन लोगों को मिला हुआ है और भगवंत मान का जो पुलिस प्रशासन है वो इन्हें रोकने के लिए कुछ नहीं कर पा रहा है। और जब हरियाणा की पुलिस और केंद्र सरकार ने जो जवान कह सकते हैं कि डिप्लॉय किए हैं बॉर्डर पर, जब वो इन्हें रोकने की कोशिश कर रहे हैं तो इस तरीके से ये तमाम जो तथाकथित किसान नेता हैं ये राज्य सरकार पर यानी हरियाणा सरकार पर ही तमाम आरोप लगा रहे हैं, ये हरियाणा की पुलिस पर मनगढ़ंत आरोप लगा रहे हैं और ये भी आरोप लगाए जा रहे हैं कि हरियाणा की पुलिस जो किसान नेता है उन्हें न सिर्फ परेशान कर रही है बल्कि उनके घर पहुंच रही है और महिलाओं को परेशान किया जा रहा है। इस तरीके के आरोप सरवन सिंह पंढेर की ओर से लगाए जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर किसानों की मांग को लेकर शुरू हुआ ये आंदोलन अब किस दिशा में आगे बढ़ रहा है ये कहीं ना कहीं तस्वीरें स्पष्ट कर रही है। जब एक शख्स खालिस्तान जिंदाबाद का नारा लिखा हुआ एक गुब्बारा उड़ाता है तो तमाम लोग उसे रोकने के बजाय वहां पर इसका समर्थन करते नजर आते हैं। तो मैं आपको जानकारी दे दूं कि एक्स पर कई ऐसे यूजर्स हैं जिनके जरिए ये जानकारी साझा की गई है, जिसमें ऋषि बाकरी हैं जिन्होंने ये तस्वीर, ये वीडियो पोस्ट किया है और ये पूछा है कि आखिर ये भारतीय किसान कैसे हो सकते हैं जिस तरीके से खालिस्तान की मांग ये कर रहे हैं।
अनुपम मिश्रा की ओर से एक ट्वीट किया गया है और लिखा गया है कि लीजिए गुब्बारा उड़ाकर अपनी असली मांग ये अन्नदाता बता रहे हैं, खालिस्तान जिंदाबाद लिख रहे हैं। तो वहीं नवीन कुमार जिंदल की ओर से भी ट्वीट किया गया है और ये लिखा गया है कि तथाकथित किसान आंदोलन में खालिस्तान जिंदाबाद के उद्घोष का गुब्बारा उड़ा रहे हैं, फिर कहते हैं कि हम किसानों को khalistani क्यों कहते हैं। आपको मैं जानकारी दे दूं कि जब से ये आंदोलन शुरू हुआ है, यानी लगभग 11 दिन बीत चुके हैं और इन 11 दिनों में कई ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं जब ये सवाल उठे हैं कि क्या ये वाकई किसान हैं, क्योंकि जिस तरीके का उपद्रव ये अपनी मांगों को लेकर उठा रहे हैं, जिस तरीके का उपद्रव मचा रहे हैं, जिस तरीके से हाथों में इनके तलवार है, हाथों में इनके पत्थर है, सुरक्षा कर्मियों को ये निशाना बना रहे हैं, जिस तरीके से जनरल सिंह भिंडरवाला की तस्वीरें लेकर के घूम रहे हैं और खालिस्तान जिंदाबाद और गुरपतवंत सिंह पन्नू जिंदाबाद, इस तरीके के नारे जो हैं इनकी तरफ से लगाए जा रहे हैं, तो क्या वाकई ये किसान हैं? और अगर इन्हें khalistani कहा जाता है तो जाहिर तौर पर जब इन पर कार्रवाई होती है तो ये विक्टिम कार्ड खेलते हैं। तो लेकिन सवाल तो उठेंगे, क्या वाकई ऐसे किसान होते हैं? जवाब तो इन तथाकथित किसान नेताओं को भी देना पड़ेगा कि क्या ये किसान हैं जिस तरीके से खालिस्तान जिंदाबाद के ये नारे लगा रहे हैं। हालांकि ये भी लगातार कहा जा रहा है कि कनाडा जैसे देशों से इन्हें फंडिंग हो रही है लगातार, क्योंकि कनाडा के साथ भारत के संबंध बीते कुछ सालों में, महीनों में सुधरे नहीं हैं, जबकि खराब ही देखने को मिले हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं भारत को अस्थिर करने के लिए हो सकता है कि कुछ ताकतें इतनी ज्यादा एक्टिव नजर आ रही हो कि इस तरीके की तस्वीरें जो हैं इस पूरे आंदोलन की आड़ में देखने को मिल रही है। हालांकि कुछ किसान नेता कह लीजिए या फिर कुछ किसान कह लीजिए ऐसे हैं जो कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन चाहते हैं, शांतिपूर्ण अपनी मांगों को लेकर वो धरने पर बैठे हुए हैं, सरकार के साथ उनकी बातचीत चल रही है। सरकार की तरफ से जो केंद्रीय कृषि मंत्री हैं Arjun Munda, वो बार-बार कह रहे हैं कि किसान हमारा परिवार है और हम चाहते हैं कि शांतिपूर्ण तरीके से ही ये तमाम बातें सुलझ जाएं और हम बातचीत लगातार किसानों के साथ कर रहे हैं। तो इस तरीके से शांतिपूर्ण तरीके से इस पूरे मामले का हल निकालने की कोशिश, लेकिन इन सब के बीच जो खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, जो ये लिखकर गुब्बारा उड़ा रहे हैं, जो फोटो खालिस्तानियों की उस पर छपी हुई है और जाहिर तौर पर ये लोग कहते हैं कि हम किसान हैं, आखिर ये कौन से किसान हैं और कहां से ये किसान आए हैं? हिंदुस्तान का किसान ऐसा नहीं हो सकता है। ये तमाम लोग अब इस तस्वीर को साझा कर रहे हैं, इस वीडियो को साझा कर रहे हैं और सोशल मीडिया के जरिए जनता को ये बताने की कोशिश की जा रही है कि ये किसान नहीं हैं जिस तरीके से खालिस्तान की ये डिमांड कर रहे हैं। लेकिन इन सब के बावजूद जो किसान नेता हैं सरवन सिंह पंढेर, वो लगातार Modi सरकार पर हमलावर है। वो लगातार अपनी आगे की योजना क्या होगी इसको लेकर तमाम जानकारी साझा कर रहे हैं। सरकार पर, राज्य सरकार, हरियाणा सरकार पर तमाम आरोप वो बढ़ रहे हैं कि किसानों की जान जा रही है, सुरक्षा कर्मी हम पर गोलियां बरसा रहे हैं, इस तरीके के आरोप लगाए जा रहे हैं, जबकि जान हार्ट अटैक से जा रही है, जान आंसू गैस के जो गोले दागे जा रहे हैं उनमें दम घुटने से परेशानी जो है इन लोगों को हो रही है। जाहिर तौर पर वो स्थिति को काबू करने के लिए जरूरी है जिस तरीके से इन तमाम लोगों के हाथों में हथियार हैं, तलवारें हैं और सुरक्षा कर्मियों को ये निशाना बना रहे हैं। हालांकि पंढेर की ओर से क्या कुछ कहा गया है, सुनिए।
जैसा कि आपको मालूम होगा कि 26 को डब्ल्यूटीओ की फिर वार्ता हो रही है, उसके उपलक्ष्य में दोनों बॉर्डरों के ऊपर हम कन्वेंशन कराएंगे और डब्ल्यूटीओ के ऊपर बोलने के लिए कोई बुद्धिजीवी को बुलाया जाएगा, अपनी बात रखेंगे। 26 को और सुबह देश भर के पूरे गांव में हम डब्ल्यूटीओ, कॉरपोरेट घराने और सरकारों के अर्थियां जलाएंगे और शा शाम दोपहर बाद दोनों जो बॉर्डर्स हैं उनके ऊपर 20 फुट से ऊपर के जो पुतले बनाएंगे और वहां दहन किए जाएंगे पुतले। 27 को पूरे देश भर से किसान मजदूर मोर्चा, एसकेएम गैर राजनीतिक अपने सभी देश के किसान नेताओं की मीटिंग करेंगे। दोनों फोरम अलग-अलग ये सभी वर्तमान परिस्थिति के ऊपर चर्चा करेंगे, आगे कैसे बढ़ा जाए। और 28 को, 28 फरवरी को दोनों फोरम बैठकर जो जो भी उन्होंने विचार विमर्श किया का साझा विचार विमर्श करेंगे और 29 को जाकर इसका जो फैसला किया जाएगा कि आगे का निर्णय क्या होगा। ये जो दोनों फोरमों ने अपनी बात की थी। जो अब हम देख रहे हैं, जो परिस्थितियां पंजाब और हरियाणा में खास करके दिल्ली में बनी हुई हैं, ये बहुत गंभीर है। पंजाब की अर्थव्यवस्था के ऊपर बहुत बुरे प्रभाव पड़ रहे हैं। जिस तरह से केंद्र ने सड़कें जाम की हैं, केंद्र हाईवे जाम कर कर बैठा हुआ, किसान तो आगे जाना चाहते, इसका जवाब मान मांगना चाहिए। और जिस तरह से पचास हजार से ऊपर अर्धसैनिक फोर्स आ, पूरे हरियाणा में डिस्प्लॉयड किए गए हैं और पूरी तरह जिस तरह से दहशतगर्दी की जा रही है सरकार की ओर से, ये निंदनीय है, यह दुर्भाग्यपूर्ण है भी जिस तरह से हरियाणा को पूरा कर्फ्यू में कन्वर्ट किया गया है।
तो 26 जनवरी को क्या कुछ तैयारियां जो हैं वो की गई हैं। पंढेर ने जानकारी दी है कि सरकार की अर्थियां जलाई जाएंगी, इस तरह की योजनाएं हैं। 27 फरवरी को किसान मजदूर मोर्चा यानी एसकेएम जो है वो देश भर में सभी नेताओं के साथ बैठक करेगा। 28 फरवरी को दोनों मंच बैठेंगे और प्रदर्शन करेंगे। 29 फरवरी को आगे का जो रास्ता है वो ये लोग निकालेंगे। लेकिन मैं आपको महत्वपूर्ण जानकारी इस पूरे आंदोलन को लेकर दे दूं कि यह आंदोलन लगातार कमजोर पड़ रहा है, क्योंकि जो संयुक्त किसान मोर्चा एक संगठन है किसानों का, उसमें जो अलग-अलग किसान संगठन जुड़े हुए हैं वो दरअसल इस बात से सहमत नहीं है कि यह आंदोलन इस तरह का होना चाहिए, ये उपद्रव इस आंदोलन में नहीं होना चाहिए, ये खालिस्तानियों की तस्वीरें इस आंदोलन में नहीं होनी चाहिए, इस तरीके का उग्र आंदोलन के पक्ष में वो नहीं है। और यही वजह है कि कई ऐसे संगठन हैं जिन्होंने इस पूरे आंदोलन से, आ, किनारा कर लिया है, वो इसमें समर्थन नहीं कर रहे हैं। और तमाम जो युवा हैं जिन्हें ऐसे किसान नेता रोकने की कोशिश कर रहे हैं वो अब पंजाब की ओर वापस लौट रहे हैं, आ, क्योंकि उनका एजेंडा खालिस्तान को लेकर है जाहिर तौर पर। तो ऐसे में, आ, कुछ इस तरह की तस्वीरें भी इस आंदोलन से सामने आ रही है। लेकिन कुल मिलाकर इस आंदोलन की पोल खुल रही है। कभी शराब बांटी जा रही है तो कभी खालिस्तानियों के झंडे फहराए जा रहे हैं, तो कभी खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाकर गुब्बारा उड़ाया जा रहा है, तो कभी जनरल सिंह भिंडरावाला की तस्वीरें जो इस आंदोलन को पूरी तरीके से बेनकाब कर रही हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।